Welcome to my channel. उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम बनाएंगे अंडे का हलवा। ये बहुत ही झटपट बनकर तैयार होने वाला है। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम एक कढ़ाई ले लेंगे और ये मोटे तले वाली होनी चाहिए। आपकी मर्ज़ी है, आपके घर में जो भी बर्तन अवेलेबल हो, चाहे पतीला है या चाहे कढ़ाई है, लेकिन मोटे तले वाले होने चाहिए। और इसे हम बिल्कुल दम वाली फ्लेम पे इस हलवे को पकाएंगे। ये खोया है, ये शामिल करेंगे। ये मेरा होममेड खोया है, इसकी रेसिपी भी मैं बहुत जल्द शेयर करूँगी आपके साथ। और इसे हम अच्छी तरह मेल्ट कर लेंगे खोए को। ये फ्रोज़न था, इसलिए इसको मेल्ट होने में थोड़ा टाइम लगेगा। थोड़ा सा पानी शामिल करके इसे मेल्ट करेंगे। ये मेल्ट हो चुका है, अब इसमें चीनी शामिल करेंगे और चीनी को भी मेल्ट करने तक हम इसे पकाएंगे। चीनी मेल्ट हो चुकी है, अंडे शामिल करेंगे। यहाँ पे मैं एक टिप आपको देना चाहूँगी। अंडे जैसे ही किसी गर्म चीज़ में जाते हैं तो वो स्क्रैम्बल हो जाते हैं। तो यहाँ पे हमने इसी बात का ख्याल रखना है ताकि अंडे स्क्रैम्बल ना हो। तेज़ तेज़ चम्मच हिलाते जाएंगे। इलायची पाउडर शामिल करेंगे और एक बार फिर चम्मच तेज़ तेज़ हिलाएंगे। ये हलवा घी में ही बनेगा क्योंकि इसका असल जायका घी से ही आएगा। और थोड़ा थोड़ा घी शामिल करते जाएंगे और इसे हिलाते जाएंगे चम्मच की मदद से। जैसे जैसे ये हलवा घी पीता जाएगा, इसमें हम घी थोड़ा थोड़ा करके शामिल करते जाएंगे। अब यहाँ पे आपने चम्मच को बिल्कुल आहिस्ता हिलाना है, साइडों से ऐसे, ताकि इस हलवे का दाना बन सके, क्योंकि ये दानेदार अंडे का हलवा है। ऐसे ऐसे चम्मच हिलाएंगे। इसकी खुशबू पूरे किचन में फैल रही है।
अब थोड़ा सा घी और शामिल करेंगे और फिर चम्मच हिलाते जाएंगे। हल्के हाथों से आपने चम्मच को हिलाना है। बेकरियों में भी इसी स्टाइल से, इसी तरकीब से इस हलवे को बनाकर पेश किया जाता है। आप भी अपने घर में ट्राई करें। और अब इसमें फूड कलर शामिल करेंगे और फिर से दो से तीन मिनट के लिए इसे हम हल्के हाथों से पकाएंगे। दानेदार अंडे का हलवा बनकर तैयार हो चुका है। चूल्हा बंद कर देंगे। अब इसे हम डिश आउट कर लेते हैं। आप देखिए स्क्रीन पे आपको नज़र आ रहा होगा कि इसके दाने दाने नज़र आ रहे हैं। अब इसके ऊपर हम गार्निश करेंगे, कुछ पिस्ते और कुछ बादाम से हम गार्निश करेंगे। आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अपना फीडबैक मुझे दीजिएगा। आप इस अंडे के हलवे को बनाकर शाम की चाय के साथ एंजॉय कर सकते हैं। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और इसे बेल आइकन का बटन प्रेस कर दें ताकि मेरी हर आने वाली नई वीडियो आप तक पहले पहुंच सके। अपना ख्याल रखिएगा। Thank you. खुदा हाफिज़।